हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि कैसे हम लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में स्लाइड ऐड करते हैं, टेक्स्ट ऐड स्लाइड को, डुप्लीकेट स्लाइड को इंसर्ट करते हैं या न्यू स्लाइड इंसर्ट करते हैं। अब हम इसमें देखेंगे कि CopyingMovingAndDeletingContent. जब आपने लिब्रे ऑफिस में इम्प्रेस खोला, उसके अंदर आपने कुछ कमांड सीखी, जैसे स्लाइड के अंदर टेक्स्ट को ऐड करना, ठीक है, या फिर टेक्स्ट को कॉपी और पेस्ट करना कहीं और पे, या कोई ऑब्जेक्ट इंसर्ट करना उसके अंदर। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, देखो, select the text and click the right mouse button. जो सा भी टेक्स्ट आपने उस स्लाइड में एंटर किया हुआ है उस टेक्स्ट पे आपने राइट क्लिक करना है। उसके बाद ओपी का, कॉपी का ऑप्शन आएगा, या फिर कंट्रोल सी प्रेस कर सकते हो, ठीक है, या फिर आपको अगर वहाँ से डिलीट करना है तो कट का ऑप्शन भी आज कट, कट भी कर सकते हो आप। कट के लिए कंट्रोल प्लस एक्स प्रेस करना पड़ता है आपको। उसके बाद आपने वहाँ कर्सर लेके जाना है जहाँ पे आपने उसको न्यू जगह पे पेस्ट करना है या मूव करना है। तो position the cursor on the location on the slide where you want to move, तो वहाँ पे पोजीशन लाई और उसके बाद कंट्रोल वी प्रेस कर दिया या फिर राइट क्लिक करके पेस्ट ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, तो आपका जो टेक्स्ट है वो मूव होके वहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट है deleting the text. मान लो आपको कुछ आपने टेक्स्ट डाल दिया है, अब आपने उसको डिलीट करना, आप चाहते हो वो मैंने उस स्लाइड में नहीं लेना, तो आप डिलीट कर सकते हो। उसके लिए आप डिलीट और बैक स्पेस बटन होते हैं कीबोर्ड पे, उसकी हेल्प से डिलीट कर सकते हो। बस थोड़ा सा इसमें ये डिफरेंस रहता है, जो डिलीट होता है, डिलीट बटन होता है वो जहाँ भी आपका कर्सर होगा उसकी राइट साइड से टेक्स्ट को डिलीट करेगा, और बैक स्पेस होता है जो वो लेफ्ट साइड से डिलीट करेगा। तो आपको अपने कर्सर की पोजीशन उसी हिसाब से रखनी है जिस हिसाब से आप उस डिलीट या बैक स्पेस की को ऑप्शन को यूज़ कर रहे हो। Undoing and returning the change. देखो कई बार क्या हो जाता है, हमने मान लो कुछ गलती से हमसे डिलीट हो गया या हम उसमें चेंजेस कर दिए, लेकिन आप चाहते हैं कि वो चेंजेस हमें वापस चाहिए, तो उसके लिए हम अंडू कमांड यूज़ करते हैं। अंडू से क्या होता है, जो लास्ट जो भी फंक्शन परफॉर्म किए होते हैं, जो लास्ट जो भी हमने चेंजेस किए हैं वो वापस से आ जाते हैं। और रीडू में क्या होता है, जो उससे लास्ट जो चेंजेस थे जो अंडू किया था वो वापस से पहले वाली पोजीशन में आ जाएगा। तो it is also possible after having undone the change get it back, this is called the redo function. कि जो हमने अंडू किया था, अंडू से पहले वो कुछ और था, तो जो पहले का था जो अनडन था वापस से रीडू हो जाए वो। तो अंडू में तो ये हो गया आपने जो डिलीट कर दिया था या चेंजेस किए थे वापस से पुराना आ जाए, और रीडू में क्या हो जाएगा, वापस से जो अंडू किया था वो वापस आ जाए। तो this option are located in the standard tool bar. Control plus Z से आप अंडू कर सकते हो, कंट्रोल प्लस वाई से आप रीडू कर सकते हो। ये शॉर्टकट कीज़ होती हैं आपकी। और भी इसके अंदर ऑप्शन होते हैं इसके, जैसे आपके पास ये एक आइकन्स होते हैं अंडू का और रीडू का। आप ये एडिट से भी इनको निकाल सकते हो, एडिट ऑप्शन से, एडिट में से जाके आपको अंडू का ऑप्शन मिल जाएगा और रीडू में एडिट में जाके रीडू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो using this method in undo the menu will indicate the type of operation you will undoing. जो आपने ऑपरेशन नहीं किया या Another way to do this, press the undo icon, या तो आप आइकन दबा दोगे या फिर आप अंडू पे क्लिक कर दोगे। और रीडू में क्या होता है, use to revert the result of undo function, कि अंडू फंक्शन का जो रिजल्ट पहले का था उसको आपको रिवर्ट करना है, उसका उल्टा करना है अंडू फंक्शन का, कि अंडू ने जो काम किया था उससे पहले वाला काम उसको रिवर्ट करना है आपको, तो आप रीडू फंक्शन का यूज़ करते हो, या तो शॉर्टकट की यूज़ करोगे या फिर रीडू बटन पे क्लिक कर दोगे। नेक्स्ट आपके पास ऑप्शन है व्यू ए Presentation की जब आपने एक बारी Presentation स्लाइड तैयार कर ली, अब उसको आप व्यू कैसे करके देखना चाहते हो, तो इसमें हमारे पास इम्प्रेस के अंदर बहुत सारे व्यूज़ के ऑप्शन होते हैं। सबसे पहले controlling the size of the view, आप साइज़ कंट्रोल कर सकते हो कि इसमें zoom and view layout dialog box होता है व्यू टैब के अंदर। जब आप मेन्यू टैब में जाते हो, व्यू टैब होता है आपके पास, उसमें जूम एंड व्यू लेआउट का एक ऑप्शन होता है, आप उस पर क्लिक करोगे तो ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जो आपको साइड पे दिख रहा है। तो वहाँ पे आप उसका साइम साइज सेट कर सकते हो जूम का, जैसे जूम स्लाइडर और स्टेटस बार, या फिर जूम बटन से, या फिर आपके पास जूम व्यू का ऑप्शन भी होता है व्यू के अंदर। तो उसमें क्या होता है कि कितने परसेंट आपको उसको देखना है, वेरी सिक्सटी फाइव परसेंट जैसे दिखाया हुआ है इसमें, तो आप सिक्सटी फाइव परसेंट कर सकते हो, या फिर डायरेक्ट नीचे आपके पास जूम का ही देखो ऐसे स्लाइड बार होता है, जूम से आप उसको छोटा बड़ा सिक्सटी फाइव परसेंट से उसको मैक्सिमम कर सकते हो, मिनिमम कर सकते हो। उसको बोल देते हैं जूम स्लाइडर, इसको हम स्लाइडर बोल देते हैं कि स्लाइड करके भी हम उसका एरिया सेट कर सकते हैं, व्यू एरिया जो है। उसके बाद है work space view. Work space view क्या होता है, देखो जो वर्क स्पेस व्यू होता है वो उसमें हमारे पास अलग अलग व्यूज़ आते हैं कि जो हम जिस स्लाइड पे हम काम कर रहे हैं वो हमारी स्लाइड जहाँ जो बड़े साइज़ में दिखती है आपको साइड पे, लेफ्ट साइड पे तो आपको slide slide view slide side slide view दिखता है जिसमें आपको स्लाइड्स दिखती हैं जितने भी आप यूज़ कर रहे हो। जो बीच में होता है वो आपका वर्क स्पेस व्यू होता है, तो आप उसको भी अलग अलग तरीके से देख पाते हो। Normal view, outline view, notes view, slide sorter view और slide master view, notes master view और हैंड आउट मास्टर, ये अलग अलग आपके पास ऑप्शन होते हैं व्यूज़ के। सबसे पहले नॉर्मल व्यू, जैसे आपको 5.21 इस डायग्राम में दिखाया हुआ है, नॉर्मल व्यू आपको ऐसे दिखेगा जिसमें आप जिस स्लाइड पे क्लिक करोगे वो व्यू आप वो स्लाइड आपको ओपन होकर दिखेगी। उसमें आप अपना टेक्स्ट ऐड कर सकते हो, ग्राफिक्स, एनिमेशन, कुछ भी आपको उसको ऐड करना उसके अंदर ऐड कर सकते हो अपना व्यू में जाके। और भी अगर आपको उसमें चेंज करना है तो आप उसको चेंज कर सकते हो। तो अब हमारे पास एक और ऑप्शन है इसमें आउटलाइन व्यू। जैसे आप उसको आउटलाइन व्यू में देखना चाहते हो, आउटलाइन व्यू में क्या होता है, the slides of the presentation in a sequence, एक तो सीक्वेंस में दिखती हैं और it shows each slide in the outline format, सिर्फ उसका आउटलाइन दिखेगा, उसके अंदर की पूरी डिस्क्रिप्शन नहीं दिखेगी। Only the text contain each slide is displayed, जो टेक्स्ट टेक्स्ट है मेन मेन बस वही दिखेंगे, उसके अंदर जो आपने डाला है वो चीज़ आपको नहीं दिखेगी।
तो ये हम आउटलाइन व्यू करेंगे तो वो आउटलाइन में दिखाने लग जाएगा। जैसे ये वाला डायग्राम है, ये आपको आउटलाइन में दिखा रहा है। ये जैसे आपकी, ये पहले ये विंडो थी, ये आपको नॉर्मल में दिखा रहा था, ठीक है? और उसके बाद आपने इसको आउटलाइन में किया तो आउटलाइन में ऐसे दिखाएगा। नेक्स्ट है नोट्स व्यू। नोट्स व्यू में क्या होता है स्टूडेंट्स? नोट्स व्यू हम किस लिए यूज़ करते हैं? प्रेजेंटर मतलब जो इस Presentation को बना रहा है वो मान लो उस स्लाइड के बारे में कुछ छोटे मोटे नोट्स याद रखना चाहता है कि जब मैं स्लाइड्स के बारे में बताऊँ तो उस कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस है वो मैं नोट्स में नोट करके रख लूँ, ताकि जब ये नोट्स जो होते हैं सिर्फ आप लोगों को दिखते हैं, यूज़र को दिखते हैं जिसने Presentation बनाई हुई है। जो ऑडियंस होती है उसको सिर्फ स्लाइड दिखती है। तो ये नोट्स में हम क्या करते हैं, नोट्स डाल के रख लेते हैं उस पर्टिकुलर स्लाइड का कि जब हम Presentation के टाइम वो स्लाइड दिखा रहे हैं तो हम उस नोट्स में से कुछ मेन मेन पॉइंट देख के बोल सकते हैं। तो ये देखो जैसे ये ऊपर आपकी स्लाइड है और नीचे ये जो आ रहा है ना क्लिक टू ऐड टेक्स्ट, ये आपका नोट्स व्यू है। इस नोट्स व्यू में आप अपने कुछ नोट्स डाल के लिख सकते हो इस स्लाइड के बारे में, ताकि आपको Presentation के टाइम कुछ ध्यान रहे। ये आपको ऑडियंस को नहीं दिखते हैं, ये सिर्फ आपको ही दिखते हैं, मतलब प्रेजेंटर को। Slide sorter view, slide sorter view में क्या होता है कि आप स्लाइड को सॉर्टिंग में, में देख पाते हैं कि पहले कौन सी स्लाइड है, उसके बाद कौन सी है, उसके बाद कौन सी है। इसमें सारे जो स्लाइड हैं वो थंबनेल की ऑप्शन में दिखते हैं। थंबनेल मतलब छोटे छोटे जैसे आपको आइकन दिखेंगे इसके। तो it is suitable for rearranging the slide order. इसमें इसको हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम मान लो कोई स्लाइड का जो हमने सॉर्टिंग है, मतलब किसके हमने आगे पीछे करना है, कोई स्लाइड है जो सेकंड नंबर पे उसको हमने फर्स्ट नंबर पे करना है, या कोई थर्ड नंबर पे थी उसको हम सेकंड नंबर पे करना है, उसको अरेंज करना होता है तो हम स्लाइड सॉर्टर व्यू से करते हैं। तो ड्रैग एंड ड्रॉप करके, ड्रैग करके मान लो थर्ड पे मुझे थर्ड वाली को फर्स्ट पे लेके आना, तो थर्ड वाली को ड्रैग करके मैं फर्स्ट पे ले आऊँगा, तो ले और फर्स्ट वाली को फर्स्ट वाली जो वापस उसके बाद थर्ड पे चली जाएगी। तो इस तरह से हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है फॉर्मेटिंग टेक्स्ट। बेटा देखो जैसे आपने डॉक्यूमेंटेशन में जब आपने किया था राइटर में या एम एस वर्ड में, जैसे आप टेक्स्ट को एडिटिंग करते हो, जो भी आप टेक्स्ट डालते हो, जैसे ऐसे ही स्लाइड में भी जो भी आप टेक्स्ट डालते हो उसकी एडिटिंग कर सकते हो। उसके बाद आपके पास एक फॉर्मेटिंग टूल बार होता है मेन्यू बार के नीचे, उसके अंदर सारे के सारे ऑप्शन होते हैं आपके पास फॉर्मेटिंग टेक्स्ट करने के, जैसे फ़ॉन्ट नेम चेंज करना, फ़ॉन्ट साइज़ चेंज करना। ये देखो ये अलग से एक टूल बार बना हुआ है, इसके थ्रू मैं आपको बताती हूँ कि कैसे दिखता है ये। इस टूल बार में अलग अलग ऑप्शन है, जैसे इंक्रीज फ़ॉन्ट, इसमें क्या होगा, जो आपने अभी फ़ॉन्ट दे रखा है इसको इसको प्रेस करते जाओगे तो फ़ॉन्ट उस साइज़ से बढ़ता जाएगा। डिक्रीज फ़ॉन्ट में जो अभी दे रखा है उसे कम होता जाएगा। और बोल्ड इटैलिक आपको पता ही है, बोल्ड में डार्क में आएगा, इटैलिक में थोड़ा सा टेढ़ा हुआ आएगा, अंडरलाइन में वो अंडरलाइन दिखेगा, स्ट्राइक में स्ट्राइक मतलब कट किया हुआ दिखेगा जैसे इसमें दिख रहा है। और फ़ॉन्ट कलर में आप कलर चेंज कर सकते हो उस टेक्स्ट के, ठीक है, जैसे कोई भी कलर ब्लैक की बजाय आपने और कोई कलर देना है। और ये है अलाइनमेंट। अलाइनमेंट में क्या कि आपके टेक्स्ट हैं जो लेफ्ट में स्टार्ट हों या सेंटर में दिखें, राइट में दिखें, जस्टिफाई या फिर इक्वल लाइन में हो, तो आप ये कोई इन सब की आप अरेंजमेंट अरेंजमेंट कर सकते हो फॉर्मेटिंग के थ्रू, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के थ्रू।
ये जो मैंने आपको बताया सभी यही चीज़ें हैं, उनकी कुछ शॉर्टकट कीज़ दे रखी हैं। जैसे इंक्रीज फ़ॉन्ट के लिए आप कंट्रोल प्लस ये ब्रैकेट यूज़ करते हो, डिक्रीज़ के लिए ये वाली ब्रैकेट यूज़ करते हो, बोल्ड के लिए कंट्रोल प्लस बी, इटैलिक के लिए कंट्रोल और आई प्रेस करोगे, अंडरलाइन के लिए कंट्रोल you. तो इस तरह से कुछ की जो है शॉर्टकट कीज़ दे रखी हैं। सुपर स्क्रिप्ट के लिए shift plus control plus P और सबस्क्रिप्ट के लिए shift plus control plus P. बच्चों ये सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट का क्या यूज़ होता है, देखो कई बार आपने देखा होगा कि जैसे इस तरह से टेक्स्ट लिखे हुए आते हैं। जैसे मान लो आपने कई बार पावर देना हो, आप चाहते हो ए की स्क्वेयर लिखा हुआ है, ए के ऊपर टू लिखा हुआ है, जैसे ए के ऊपर बी लिखा हुआ है, तो ये कैसे सेट करते हो? पहले मान लो आपने ए और बी इकट्ठा लिख लिया, ठीक है, फिर आपने बी को इसको एज ए ऊपर दिखाना है, एज ए पावर दिखाना है, मतलब को सुपर स्क्रिप्ट में दिखाना है इसको, तो क्या करोगे, ए बी है जो बी के ऊपर आप राइट क्लिक करोगे और जो सुपर स्क्रिप्ट का ऑप्शन होता है टूल बार में, या फिर control shift plus P press करोगे तो वो ऊपर चला जाएगा, एक सुपर स्क्रिप्ट बन जाएगा। ऐसे ही सबस्क्रिप्ट में होता है कि आप उसको नीचे दिखाना चाहते हो तो बी पे राइट क्लिक करो और उसको shift plus control plus B कर दोगे तो वो सबस्क्रिप्ट बन जाएगा। ऐसे ही फ़ॉन्ट कलर कर सकते हो आप, जो टेक्स्ट के कलर चेंज करने हैं। हाईलाइटिंग की कोई मेन पॉइंट है उसको आपको अलग से हाईलाइट करके दिखाना है तो उसको आ, कोई भी कलर दे के उसको अलग से हाईलाइट करके दिखा सकते हो। ठीक है बच्चों, उसके बाद है हमारे पास देखो बुलेट्स के ऑप्शन। अलाइनमेंट मैंने आपको बताई है कि अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं हम आइकन की लेफ्ट सेंटर राइट और जस्टिफाई की लेफ्ट में जाए या सेंटर में रहे टेक्स्ट, ठीक है। और और भी होते हैं हमारे पास align top, align centre, vertically, ठीक है, बॉटम की वर्टिकली आए या बॉटम से स्टार्ट हो, तो इस तरह से आप इसको कर करके देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा। नेक्स्ट है बुलेट्स एंड नंबरिंग। स्टूडेंट्स हम कई बार कुछ नंबर्स डालते हैं, कोई हमने मान लो लिस्ट बनानी होती है कि ये पार्ट है उसके आगे सब पार्ट है वन टू थ्री या वन के आगे वन पॉइंट वन है वन पॉइंट टू है, तो उसके लिए हम बुलेट्स एंड नंबरिंग यूज़ करते हैं। तो या तो ये नंबर में यूज़ होता है जैसे वन टू थ्री दिख रहा है आपको, ठीक है, इस तरह से अलग अलग ऑप्शन आते हैं, या फिर ये जो रोमन वाली वन सेकेंड थर्ड होती है, या फिर ए बी सी यूज़ कर सकते हो कैपिटल में स्मॉल में। तो आपके पास बुलेट्स में ये सारे ऑप्शन होते हैं, जो भी आपको उसको चूज़ करना है उसको चूज़ कर, कर चूज़ कर सकते हो क्लिक करके, ठीक है। या फिर मोर ऑप्शन आते हैं, मोर ऑप्शन में आके इसके अंदर और भी ऑप्शन मिलते हैं आपको, उसके अकॉर्डिंग आप इसको सेट कर सकते हो। देखो इसमें बुलेट्स में आपको सिर्फ ऐसे साइन दिखेंगे जैसे पॉइंट का, स्क्वायर का, इसमें दिखा नहीं रहा है लेकिन मैं आपको बता रही हूँ। जैसे बुलेट्स एंड नंबरिंग आप ओपन करते हो, डायलॉग बॉक्स आया आपके पास, बुलेट्स में आपके पास अलग अलग साइन आएंगे कि डॉट का साइन होगा, स्क्वायर का साइन होगा, अलग अलग शेप के साइन आएंगे, तो बुलेट्स में वो यूज़ कर सकते हो आप। नंबरिंग में आप जैसे नंबरिंग होती है one two three A B C या रोमन वाली, या इमेज, इमेज भी लगा सकते हो आप बुलेट्स की जगह, ठीक है। उसके बाद पोजीशन सेट कर सकते हो इनकी। Increase paragraph spacing, paragraph spacing बच्चों मतलब कहने का मतलब है कि जो आपने पैराग्राफ लिखा है उसमें स्पेसिंग कितनी रहे, स्पेस कितना रहे, तो स्पेस को भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हो इन पैराग्राफ स्पेसिंग के थ्रू। और लाइन स्पेसिंग के थ्रू एक लाइन में कितना डिफरेंस रहे, जो लाइन है सारी आपस में है, फर्स्ट लाइन के बाद कितना डिफरेंस हो, दूसरी लाइन के बाद कितना डिफरेंस हो, तो ये भी आप स्पेसिंग के थ्रू कर सकते हो। ये आप ऑप्शन आपको यहाँ पे आता है, ये देखो ये वाला आइकन बना होगा टूल बार में, उसमें स्पेसिंग वन, स्पेसिंग, स्पेसिंग अलग अलग ऑप्शन आएगा स्पेसिंग का, लाइन का। तो आप जो सी स्पेसिंग इसमें सेट करना सकते हो वो कर सकते हो, या फिर खुद भी आप अपनी अलग से दे सकते हो। तो this is all about this chapter. I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। Thank you.